रेस हमेशा मेरी थी और मेरी ही रहेगी क्योंकि मैं इस रेस का सबसे पुराना की लाड़ी हूँ जिस रेस से मुझे निकालने की बात करें ये बेवकूफ उस रेस का सिकंदर मैं हूँ तो दोस्तो साल संदो जार आठ यानि के तकरीबन सोला साल पहले बॉलिवूड में बनी थी एक हॉलिवूड स्टाइल की बड़ी एक्शन फिल्म फिल्म का नाम था रेस जिसे उस वक्त 48 करोड के बजट में बनाए गया था और इस फिल्म ने उस टाइम यानि के 2008 में ही 100 करोड से भी ज्यादा का बॉक्स ओफिस कलेक्शन किया था सैफली खान, अक्शे खना, विपासा बासू, अनिल कपूर, कर्टिना कैफ और समीरा रेडी स्टारर इस फिल्म को फैंस में बहुत पसंद किया था जिसकी वज़े से 2012 में जब रेस टु आई तो उसे भी फैंस ने उतना ही प्यार दिया फिल्म में जोन इबराहिम और सैफली खान को बहुत पसंद किया गया 183 करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन इस फिल्म में भी पार कर लिया था लेकिन दोस्तो रेस टिरी जो कि इन दोनों पार्टों से बिल्कुल अलग थी जहां सैफली खान और जोन इबराहिम की बज़ाए इस फिल्म में सल्मान खान नज़र आये थे और सल्मान खान की मौझूदगी की वज़े से ही इस फिल्म ने 300 करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन पार कर लिया था हाला कि फिल्म ब्लॉकबश्टर होने के बाद भी रेस 3 में सल्मान खान के साथ लोग सैफली खान और जोन इबराहिम को देखना चाते थे के साथ box office पर तहल का मत जाएगा हाला कि दोस्तो फिल्म की announcement कब तक होगी ये confirm नहीं है लेकिन दोस्तो खबरे आ रही है कि race 4 पर काम चालू हो चुका है और 2025 तक इस फिल्म के announcement हो सकती है तो ऐसे में कि उसे दो कि दोसी है प्याला का मत क褉ड़ान के से भी मेंगा lu करते दोस्तो दोस्तो है ये herogram चालूम के हो आएगान के मिलाओंग हैं बनी एक मत कम धनके जबेंगा futures वेंगां के हुथा आ दोस्तो पर ऱीधनी येपना जो कर वेंगेंगा नहीं. झाल झाल